शेल का नाम था चिट्टू, एक रात वहदूर के सफर से लौट रहा था, लेकिन ट्रेन देर से आने के कारण उसे स्टेशन के पास के एक होटल में रुखना पड़ा, होटल पुराना और सुनसान था, लेकिन ठकान के मारे चिट्टू ने सोचा कि बस यहीं ठहर लिया जाए जैसे ही चिट्टू अपने कमरे में पहुँचा, उसे हलकी हलकी अजीब आवाजें सुनाई देने लगी, उसने इसे नजर अंदाज करने की कोशिश की और बिस्तर पर लेट गया, राब के बीच अचानक कमरे की लाइट अपने आप बंध हो गई, और अंधेरे में चिट् को घेर लिया और अपनी डरावनी आवाज में कहने लगे, यह हमारा इलाका है, यहां रुखने की हिम्मत कैसे की, चिट्टू डरते हुए उनसे माफी मांगने लगा, और कहा, मुझे छोड़ दो, मैं यहां गलती से आ गया हूँ, भूतो ने उसकी दैनी हालत देखकर उसे माफ कर दिया, जैसे ही भूत गायब हुए, चिट्टू ने कमरे से भागते हुए, वहां से निकलने का फैसला की दो,